हाजिर हूँ मैं यानी Tanveer Shaikh आपके अपने YouTube channel QRPN पर। आज की वीडियो में हम Review करने वाले हैं इस एप्लीकेशन का, Full Review करेंगे और आपको ए टू जेड इसमें क्या फंक्शन है और कैसे यूज़ करेंगे, कैसे इंस्टॉल करेंगे, सारा कुछ बताने वाले हैं। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले बताना चाहूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दे, क्योंकि इसी तरह के लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो मैं इस चैनल पर डालता रहता हूँ। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि मैं फेसबुक पेज पर भी इस तरह के वीडियो को अपलोड करता रहता हूँ। मुझे इस एप्लीकेशन का Review करने के लिए पहले इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना पड़ेगा, तो हम इंस्टॉल वाले बटन पर क्लिक करके इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे।
जैसा कि आप देख पा रहे हैं एप्लीकेशन इंस्टॉल हो चुका है। अब हम यहाँ पर ओपन कर लेंगे, ठीक है। ओपन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर देखिए थोड़ा सा वेट करेंगे तो ये एप्लीकेशन जो है चालू हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए किस तरीके से ये चालू हो रहा है। यहाँ पर अब आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पर इंग्लिश ही रहने देंगे, जहाँ पर ये ऑलरेडी इंग्लिश सेलेक्ट है। अब हम यहाँ कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करेंगे, नीचे आपको दिखाई दे रहा है ऑरेंज कलर का। उसके बाद अब यहाँ पर आपको लॉगिन करना पड़ेगा, जिसको आप मोबाइल नंबर डालकर लॉगिन कर सकते हैं, या फिर ट्रू कॉलर है तो उससे भी आप लॉगिन कर सकते हैं। तो हम मोबाइल नंबर से लॉगिन करेंगे, तो चलिए हम यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर कर देते हैं। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करके कंटिन्यू कर देंगे। उसके बाद आपके नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर डालना होगा, अदरवाइज़ ये ऑटोमेटिक ही ले लेगा। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं ये ऑटोमेटिक ले लिया है। अब यहाँ पर आपको कैसे यूज़ करना है मैं बताऊंगा। एप्लीकेशन चालू होने के बाद यहाँ पर फ्रंट पेज कुछ इस तरीके का है, जहाँ पर आपको सबसे पहले यहाँ पर मिलता है सर्च बाय Station. यहाँ पर आप पहला Station डालेंगे, उसके बाद दूसरा Station डालेंगे, उसके बाद डेट वगैरह आप सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद सर्च कर देंगे तो ये सर्च होकर आ जाएगा, ठीक है। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाता है एक सर्च बाय Train का। तो यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं Train को सर्च कर सकते हैं। Train को सर्च करने के लिए आपको यहाँ पर डालना होगा Train नंबर या फिर Train का नाम। उसके बाद सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो सर्च होकर अपने आप ही आ जाएगा। उसके बाद जब आप इसे स्लाइड अप करेंगे, स्लाइड अप करने के बाद यहाँ पर छः ऑप्शन और आपको दिखाई देगा। जो पहला ऑप्शन है यहाँ पर Pnr स्टेटस चेक कर सकते हैं, रनिंग स्टेटस चेक कर सकते हैं, उसके बाद यहाँ पर सीट अवेलेबिलिटी चेक कर सकते हैं, उसके बाद कोच लेआउट चेक कर सकते हैं, उसके बाद Train का रूट चेक कर सकते हैं, उसके बाद लाइफ स्टेटस भी आप चेक कर सकते हैं। स्लाइड अप करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ और भी ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पर ऐड वगैरह चलता रहता है, ऑफर आप क्या किस चीज़ का ऑफर चल रहा है यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर फेयर कैलकुलेट, कैलकुलेट कर सकते हैं आप, ठीक है, कितने बुक करेंगे तो कितना चार्ज कटेगा, कैंसिल करने पर कितना चार्ज कटेगा, वो सब चेक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो है आप कैंसिल टिकट को चेक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर बुकिंग अलर्ट कर सकते हैं, उसके बाद ऑर्डर फूड कर सकते हैं, उसके बाद बुक फ्लाइट कर सकते हैं, उसके बाद बुक होटल भी कर सकते हैं। उसके बाद इसको आप जब स्लाइड अप करेंगे तो स्लाइड अप करने के बाद यहाँ पर कुछ न्यूज़ अपडेट वगैरह आपको मिल जाएगा, जिसको आप देख सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। उसके बाद अगर ऊपर नज़र डालते हैं तो यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिल जाएगा Train Man, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर थ्री डॉट वाला बटन मिलेगा, जिस पर क्लिक करके देखते हैं कि वहाँ से क्या-क्या ऑप्शन खुलता है। यहाँ पर आपको बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ पर आप सबसे पहला जो देख सकते हैं my I R C T C booking check कर सकते हैं, ठीक है, टी एम कैश चेक कर सकते हैं, उसके बाद रिफर एंड अर्निंग का ऑप्शन यहाँ पर से आप देख सकते हैं, कैसे रिफंड करेंगे, कैसे मतलब रेफर करेंगे, कैसे अर्निंग करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हेल्प एंड सपोर्ट आपको यहाँ से मिल जाएगा। उसके बाद टिकट स्टेटस आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आप जो है link your IRCTC account, अगर आपका आईआरसीटीसी अकाउंट बना हुआ है तो यहाँ से अकाउंट को लिंक कर सकते हैं। उसके बाद आईआरसीटीसी के बारे में क्यू एन ए कर सकते हैं, यानी कि कोई भी क्वेश्चन आंसर वगैरह कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर तत्काल टिकट बुक कैसे करेंगे उसके बारे में टिप्स ले सकते हैं। उसके बाद Train का टिप्स भी आपको यहाँ पर से मिल जाएगा। उसके बाद कैंसिल टिकट वगैरह यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद Train एनालिस्टिक चेक कर सकते हैं। उसके बाद चेंज लैंग्वेज भी कर सकते हैं। उसके बाद टीम्स का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है आपको। उसके बाद फिर से हम इसको स्लाइड अप करते हैं तो यहाँ पर और भी ऑप्शन आपको मिल जाता है। हेल्पलाइन नंबर आपको यहाँ पर से मिल जाता है, ठीक है। फैक्स आपको यहाँ पर से मिल जाता है। चेक your speed आप यहाँ पर से चेक कर सकते हैं अपना स्पीड। मान लीजिए आप Train में सफ़र कर रहे हैं तो यहाँ पर क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं कि आपका स्पीड कितना है, मतलब आपके Train का, आपका नहीं, आप कितनी स्पीड से चल रहे हैं या फिर आपका Train कितनी स्पीड से चल रहा है। उसके बाद यहाँ पर से फीडबैक आपको कुछ भी देना होगा तो दे सकते हैं। उसके बाद इस एप्लीकेशन को शेयर कर सकते हैं। वैसे मैंने शेयर कर दिया है, इस एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जहाँ पर से क्लिक करके आप जो है इस एप्लीकेशन को डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, किसी भी अदर वेबसाइट से मैंने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है। उसके बाद आप इस एप्लीकेशन को रेट देना चाहते हैं तो रेट यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद न्यूज़ शॉर्टकट भी आपको यहाँ पर से मिल जाता है। अब ऊपर तो कुछ है नहीं नज़र डालने के लिए, तो नीचे ही नज़र डाल देते हैं। यहाँ पर टिप्स वाला ऑप्शन मिल जाता है जिस पर हम क्लिक करके आपको दिखाते हैं कि किस तरह का स्क्रीन आपको दिखाई देगा। यहाँ पर नो बुकिंग वेयर फंड दिखा रहा है, ठीक है। और यहाँ पर लिखा हुआ है अपकमिंग Train, आपका टिकट कोई बुक नहीं है इसलिए अपकमिंग Train नहीं दिखा रहा है। यहाँ पर देखिए पास्ट Train का ऑप्शन मिल जाता है आपको, जहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो किस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा आपको, ठीक है। तो कुछ है नहीं इसलिए खाली खाली सा दिख रहा है। अब ऊपर भी कुछ नहीं है नज़र डालने के लिए, तो नीचे नज़र डाल लेते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर लिखा हुआ है वॉलेट, वॉलेट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपका बैलेंस वगैरह शो करेगा। अगर आपके इसमें वॉलेट में बैलेंस रहेगा तो यहाँ पर दिखाएगा कि यहाँ बैलेंस है, ठीक है। रेफर से आपने अर्निंग किया है तो यहाँ पर से रेफर अर्निंग कर सकते हैं, रेफर करके लोगों को पैसे कमा सकते हैं आप, ठीक है। और यहाँ पर जो है एंटर प्रोमो कोड करके जो है यहाँ पर दे सकते हैं आप, जो है अप्लाई करेंगे तो उससे भी आपको रुपये मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए दस हज़ार रुपये तक आप अर्न कर सकते हैं इस एप्लीकेशन को रेफर करके, ठीक है फ्रेंड। इनवाइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप फ्रेंड को रेफर कर सकते हैं और कैसे कैसे कितना रुपये मिलेगा, किस तरीके से मिलेगा, वो यहाँ पर आपको पढ़ने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद अब हम बात करते हैं यहाँ पर सपोर्ट की, तो यहाँ पर सपोर्ट वाला ऑप्शन मिल जाता है आपको। यहाँ पर देखेंगे राइट साइड में सबसे नीचे सपोर्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो किस तरह का इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा, जहाँ पर हैंग ऑन सेटिंग अप हो रहा है। यहाँ पर हैंग अप सेटिंग अप जो भी था वो हो गया। अब यहाँ पर जो है आप ऑप्शन सेलेक्ट करके क्वेश्चन कर सकते हैं। तो आइए अब यहाँ पर हम क्लिक करेंगे रेफ़र और एड वाला ऑप्शन, आपको जैसे कि मैंने बताया था रेफ़र एंड वाला ऑप्शन, यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है आपका कोड दिखाई देगा और जहाँ पर प्रोमो कोड डालने के लिए कह रहा है वहाँ पर आप ये कोड मेरा यूज़ कर सकते हैं और ये कोड डिस्प्ले पर भी आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब यहाँ से शेयर करना है किसी को तो शेयर करना बहुत ही आसान है। आपको यहाँ इन्वाइट फ्रेंड पर क्लिक नहीं करना है वरना नंबर वगैरह आ जाएगा, नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। आपको यहाँ पर क्लिक करना है ताकि आपका ऐप वगैरह जो है वो आ जाए, ठीक है। इस तरीके से क्लिक किया और यहाँ पर व्हाट्सअप, फेसबुक, इंस्टाग्राम ये सब कुछ आ चुका है, तो आप कहीं भी शेयर कर सकते हैं। तो शेयर करने से क्या बेनिफिट होगा, कोई भी आपके लिंक से एप्लीकेशन को डाउनलोड करेगा और वो एक टिकट बुक करेगा ना तो आपको पचास रुपये तक मिलेगा साइन अप बोनस, ठीक है। तो इस तरीके से आप कई लोगों को भेज सकते हैं और दस हज़ार रुपये तक कमा सकते हैं। तो यहाँ पर आप जब क्लिक करेंगे अपने प्रोफाइल पर, यहाँ पर जहाँ लिखा हुआ है Train Man लिखा हुआ है, तो यहाँ पर आपको एक लोगो भी दिख रहा होगा। इस लोगो वाले ऑप्शन पर जब आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो एक प्रोफाइल खुलकर आएगा आपका, ठीक है, जहाँ पर आपका यहाँ पर नाम दिखाई देगा, उसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर, उसके बाद ईमेल आईडी आपने डाला है तो दिखाई देगा, अदरवाइज़ नहीं दिखाई देगा। तो मोबाइल नंबर वेरीफाई है यहाँ पर दिखा रहा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ हमने नहीं डाला है तो वो डाल लेंगे यहाँ एडिट प्रोफाइल पर क्लिक करके। अब यहाँ पर नीचे आपको क्या क्या ऑप्शन मिल जाता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर my I R C T C booking का ऑप्शन है, टी एम कैश का ऑप्शन है, उसके बाद रेफर एंड अर्निंग का ऑप्शन है, उसके बाद my P N R status check कर सकते हैं यहाँ से, उसके बाद create I R C T C account भी यहाँ से कर सकते हैं, उसके बाद forget I R C T C I D भी आप कर सकते हैं, उसके बाद change I R C T C password भी आप कर सकते हैं यहाँ से, उसके बाद हेल्प एंड सपोर्ट, उसके बाद यहाँ से आप जो है साइन आउट भी आप कर सकते हैं। तो उम्मीद है वीडियो में सारी जानकारी आपको मिल गई होगी। इस एप्लीकेशन के according train man, train booking and P N R इस नाम का ये एप्लीकेशन है। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं Tanveer Shaikh आपको फिर मिलता हूँ किसी नए वीडियो में एक नए ट्रिक के साथ। तब तक के लिए बाय।